Hello friends, BSc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc second year zoology का फर्स्ट सेमेस्टर है कॉर्डेटा। और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप उन वीडियोस तक पहुंच जाएंगे। पिछली वीडियोस के अंदर हमने कवर किया बैलेनोग्लोसस के बारे में, यानी कि हमने पिछली वीडियोस के अंदर कई सारे टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं, जैसे कि फाइलम कॉर्डेटा के general features, classification, cephalochordata, hemichordata, इन सभी को हम खत्म कर चुके हैं। और बैलेनोग्लोसस से रिलेटेड, उसकी फिजियोलॉजी से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं वो सब हम कवर कर चुके हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे सब फाइलम सिफेलोकॉर्डेटा के अंदर रखा गया जीव एम्फियोक्सिस। ये आपके सिलेबस में है और एम्फियोक्सिस के बारे में इसकी external morphology, internal morphology, habit, habitat, इसकी बॉडी वॉल की स्ट्रक्चर, इनसे रिलेटेड एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें इसकी यहाँ पर नॉर्मली आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, describe the external and internal morphology of Branchiostoma, या इसी को हम एम्फियोक्सिस या इसी को हम लेंसुलेट भी बोलते हैं। तो इसके तीन नाम हो सकते हैं और जो फेमस है वो है एम्फियोक्सिस और Branchiostoma. ये दोनों नाम ज़्यादा फेमस है। एग्जाम पेपर में Branchiostoma के नाम से भी क्वेश्चंस कई बार पुट आउट किया जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे एम्फियोक्सिस के क्लासिफिकेशन के बारे में, फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके हैबिट एंड हैबिटेट, कहाँ पर ये रहता है, इसका वास स्थान क्या है, क्या खाता है, क्या पीता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हमारा टॉपिक होगा इसकी External मॉर्फोलॉजी, इसकी बॉडी स्ट्रक्चर के वो देखें, देखने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ पर डायग्राम में भी देख सकते हैं, इसकी बॉडी स्ट्रक्चर को हम देखेंगे। फिर उसके बाद इसकी बॉडी वॉल की स्ट्रक्चर को देखने वाले हैं। फिर इसके बाद जितने भी इसकी फिजियोलॉजी को कंप्लीट करने वाले, इसकी बॉडी में जितने भी फिजियोलॉजिकल सिस्टम बने हुए हैं, जैसे digestive system, respiratory system, blood vascular system, nervous system, skeletal system, reproductive system, जितने भी इस, इसकी फिजियोलॉजी को कंप्लीट करने वाले सिस्टम बने हुए हैं, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
चलिए दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए एम्फियोक्सिस पार्ट वन। और पार्ट वन के अंदर हम कवर करेंगे एम्फियोक्सिस के क्लासिफिकेशन के बारे में, इसके हैबिट एंड हैबिटेट के बारे में, यानी कि रहता है कहाँ पर है, क्या खाता है, क्या पीता है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे एम्फियोक्सिस के External स्ट्रक्चर के बारे में, यानी कि जब आप एम्फियोक्सिस को एक्सटर्नली व्यू करते हैं, बाह्य रूप से इसको देखते हैं, तब ये कैसा दिखाई पड़ता है। उसके बाद हम देखेंगे एम्फियोक्सिस के internal स्ट्रक्चर के बारे में, यानी कि आंतरिक रूप से यह कैसा दिखाई देता है, यानी कि इसकी बॉडी वॉल की स्ट्रक्चर क्या है। तो तब जाकर आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन तैयार होता है एग्जाम पेपर के लिए, क्योंकि एग्जाम पेपर में कई बार ये लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है, describe the detail structure and morphology of Amphioxus. Amphioxus को लैंसुलेट भी बोलते हैं, ठीक है, Branchiostoma भी बोलते हैं, मोस्टली इसको Branchiostoma भी बोलते हैं। तो उस पर आप कंफ्यूज मत होना कि Branchiostoma पूछा गया है या एम्फियोक्सिस क्या है, ये तीनों एक ही हैं, ठीक है।
तो दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चंस, इस लॉन्ग क्वेश्चंस को तैयार करने में आपको कौन-कौन से डायग्राम बनाने पड़ेंगे, सबसे पहले मैं वो भी बता देता हूँ, क्योंकि इसको एक्सटर्नली हम यहाँ पढ़ तो रहे हैं बट आपको एक, एक आइडिया होना चाहिए कि आपको, आपको लॉन्ग क्वेश्चन लिखना है तो कितना आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा और कितने डायग्राम के साथ, ठीक है। क्योंकि साढ़े सात नंबर लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है, according to your examination pattern हो सकता है दस नंबर का हो या पाँच नंबर का भी हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये जो एम्फियोक्सिस का डायग्राम जो आप देख रहे हैं ये इसकी external मॉर्फोलॉजी है, यानी कि एक्सटर्नली ये कैसा दिखाई पड़ता है। इसमें आप अगर सभी नहीं तो कुछ तो आप नोमेनक्लेचर जो मेन मेन है उसको याद रखना पड़ेगा। किसकी बॉडी में, जैसे for example wheel organ, buccal cirri, oral hood, pharynx, gill slits, midgut, ठीक है। जैसे इसकी बॉडी के अंदर पाए जाते हैं कॉर्डेट के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जो कि पूरे जीवन काल में रहते हैं, nerve cord, notochord, pharyngeal gill slits. तो ये सारे कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि आपको कंप्लीटली याद रखना पड़ेगा, फिर आपको ये डायग्राम की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब जाकर के आपका एक पूरा पूरी तरीके से एक लॉन्ग क्वेश्चन तैयार होगा। internal मॉर्फोलॉजी के अंदर आप इसकी बॉडी वॉल का डायग्राम देंगे तो दो डायग्राम बनेंगे एक लॉन्ग क्वेश्चन में। इतनी बात क्लियर हुई। आइए दोस्तों डिस्कस करते हैं इसके क्लासिफिकेशन के बारे में, ठीक है। अभी हम यहाँ पर एम्फियोक्सिस को एक्सटर्नली देख रहे हैं, फिर इंटरनली देखेंगे, फिर इसकी बॉडी के अंदर इसकी फिजियोलॉजी को कंप्लीट करने के लिए कई सारे सिस्टम बने हुए हैं। जैसे डाइजेशन एक फिजियोलॉजी है, ठीक है। डाइजेशन क्या है, यानी कि पाचन क्रिया क्या है, एक फिजियोलॉजी है। उस डाइजेशन को कंप्लीट करने के लिए इनकी बॉडी में बना हुआ है डाइजेस्टिव सिस्टम, जिसकी हेल्प से डाइजेशन की जो प्रोसेस होता है, जो फिजियोलॉजी होती है, वो कंप्लीट होती है। इसी तरीके से इसकी बॉडी में reproductive system, nervous system, blood vascular system, कई सारे सिस्टम बने हुए हैं इसकी फिजियोलॉजी को कंप्लीट करने के लिए। तो उसको हम one by one, one by one, one by one discuss करेंगे, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन में कभी डाइजेस्टिव सिस्टम पूछा जाता है तो कभी रिप्रोडक्टिव सिस्टम पूछा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले डिस्कस करते हैं इसके क्लासिफिकेशन के बारे में। तो प्यारे दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए क्लासिफिकेशन, यानी कि इसका वर्गीकरण। दोस्तों इसे फाइलम कॉर्डेटा के अंदर रखा गया है। क्यों रखा गया है, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एम्फियोक्सिस या सिफेलोकॉर्डेटा के अंदर जो एनिमल्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, कॉर्डेटा, फाइलम कॉर्डेटा के ब्लूप्रिंट्स कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्योंकि फाइलम कॉर्डेटा के जो मेन फीचर्स होते हैं, जैसे कि डोर्सल नर्व कॉर्ड का पाया जाना, या फिर नोटोकॉर्ड का प्रेजेंट होना, या फेरेंजियल गिल स्लिट्स का प्रेजेंट होना, ये क्या, ये सब क्या शो करते हैं दोस्तों, एक तरीके से कॉर्डेटा के जो मेन फंडामेंटल, जो मेन फीचर्स होते हैं वो ये हैं। तो दोस्तों ये जो है कॉर्डेटा के मेन फंडामेंटल फीचर्स को शो करते हैं, इसलिए इनको ब्लूप्रिंट्स भी कहा जाता है, ठीक है, उस जिसके अंदर एम्फियोक्सिस भी इंक्लूड होता है। तो फाइलम कॉर्डेटा के अंदर इसे इसीलिए रखा गया है क्योंकि इसके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, डोर्सल नर्व कॉर्ड भी प्रेजेंट है, ठीक है। इसकी बॉडी जो स्ट्रक्चर अगर आप ध्यान से देखें तो इसकी बॉडी स्ट्रक्चर में फेरेंजियल गिल स्लिट्स भी पाई जाती है, तो इसलिए ये कॉर्डेटा में रखा गया है इसको। उसके बाद अगर आप देखें तो फाइलम, इस फाइलम कॉर्डेटा के बाद इसको ग्रुप ए क्रेनिया के अंदर रखा गया है। ए क्रेनिया का मतलब होता है दोस्तों, ए मतलब आप समझ लीजिए एब्सेंट, और क्रेनिया का मतलब होता है दोस्तों स्कल, यानी कि जो ब्रेन बॉक्स होता है, जो क्रेनियम होता है, या हिंदी में जिसको हम कपाल भी बोलते हैं दोस्तों, वो इसके अंदर एब्सेंट होता है। ग्रुप ए क्रेनिया के अंदर जितने भी सब फाइलम आएंगे उनके अंदर, उन एनिमल्स के अंदर जो कपाल होगा, जो स्कल होगा या ब्रेन बॉक्स जो होगा वो एब्सेंट होगा।
तो इसलिए इसके अंदर एब्सेंट होता है, इसके अंदर जो होता है वो एब्सेंट होता है, इसलिए हम जो है दोस्तों इसे एक्रेनिया के अंदर रखते हैं। उसके बाद सब फाइलम सिफेलोकोर्डेटा के अंदर क्यों रखा गया, ये सबसे ज़्यादा मेन फीचर्स है। सिफेलोकोर्डेटा के अंदर एम्फियोक्सिस को इसलिए रखा गया क्योंकि सिफेलो का मतलब होता है दोस्तों हेड, ठीक है, और कोर्डेटा का मतलब आप समझ लिए नोटोकोड, यानी कि इसमें दोस्तों जो नोटोकोड प्रेजेंट होती है वो हेड से टेल तक, यहाँ पर ये हेड हो जाएगा तो ये टेल तक है। वैसे तो इसमें हेड एब्सेंट होता है, ट्रू हेड इसके अंदर एब्सेंट रहेगा, बट दोस्तों इसमें जो आप कहेंगे एंटीरियर रीजन से पोस्टीरियर रीजन तक नोटोकोड प्रेजेंट होती है और पूरे जीवन, इसकी पूरी लाइफ स्टेज के अंदर ये तीनों फीचर्स जो हैं शो होते रहते हैं, इसीलिए मैंने कहा इन्हें ब्लूप्रिंट्स होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमने देखा क्लास लेप्टोकोरिडी के अंदर रखे गए हैं, फैमिली ब्रैंकियोस्टोमेटिडी के अंदर रखे गए हैं और जीनस एम्फियोक्सिस या Branchiostoma या लेंसुलेट, इन तीनों में से आप कह सकते हैं फेमस वर्ड्स हैं इसके अंदर Branchiostoma और एम्फियोक्सिस। तो हमने देख लिया है क्लासिफिकेशन, हमने ये भी देखा कि आखिर इन्हें फाइलम कॉर्डेटा के अंदर क्यों रखा गया, ग्रुप एक्रेनिया के अंदर क्यों रखा गया और सब फाइलम सिफेलोकोर्डेटा के अंदर क्यों रखा गया। अब हम दे-, देखते हैं दोस्तों इसका हैबिट एंड हैबिटेट, आखिर ये कहाँ पर रहते हैं, इनका वास स्थान क्या है और क्या खाते हैं क्या पीते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर मैं इसके डिस्ट्रीब्यूशन की बात करूं, डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब समझ रहे हैं कि आखिर ये इंडिया में ही पाया जाता है या और भी कई जगह पर पाया जाता है, मतलब पूरी पृथ्वी पर ये कहाँ कहाँ पर पाया जाता है, इसको कहा जाता है दोस्तों डिस्ट्रीब्यूशन। तो अगर डिस्ट्रीब्यूशन पर वर्ड यूज होता है कॉस्मोपॉलिटन डिस्ट्रीब्यूशन, तो कॉस्मोपॉलिटन डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये लगभग हर जगह पाए जाते हैं, ठीक है। हर सम, मतलब पहली बात तो ये कि ये मैराइन वाटर में पाए जाते हैं, तो जहाँ जहाँ मैराइन वाटर होगा लगभग सभी जगह ये पाए जाते हैं, इसलिए कहा गया है कॉस्मोपॉलिटन इन डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि किसी लिमिटेड जगह पर नहीं पाए जाते। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ ये इंडिया में पाए जाते हैं तो ये गलत होगा, क्योंकि ये लिमिटेड जगह पर नहीं पाए जाते, कॉस्मोपॉलिटन डिस्ट्रीब्यूशन है इनका। तो डिस्ट्रीब्यूशन के बाद अब हम देखते हैं ये दोस्तों मैराइन एनिमल्स हैं, यानी समुद्री एनिमल्स हैं, इंडियन ओशियन में पाए जाते हैं यानी हिंद महासागर में पाए जाते हैं, मेडिटेरियन सीज यानी कि भूमध्य महासागर में पाए जाते हैं, सदर्न कोस्ट ऑफ चाइना, दोस्तों चाइना का जो दस-, दक्षिणी तट है वहाँ पर ये पाए जाते हैं। तो इस तरीके से इनका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कॉस्मोपॉलिटन माना जाएगा। और Branchiostoma live both in marine and estuarine habitats. दोस्तों जो है Branchiostoma, यानी कि मैंने एक बार फिर से रिपीट करना चाहूँगा, Branchiostoma ही एम्फियोक्सिस है, ये जो है दोनों तरह के हैबिटेट में रहता है, ठीक है। अगर आप देखेंगे ये वाटर के अंदर भी स्विमिंग करता है, वाटर के अंदर भी रह लेता है और रेत में बिल बनाकर भी रहता है, ठीक है। उसके बाद it commonly found in sandy shores, दोस्तों ये जो है रेतीली मिट्टी में पाया जाता है और यू शेप में इस तरीके से बिल बनाकर रहता है। और मिट्टी में अपना जो हेड वाला जो रीजन है दोस्तों, जैसे कि हमने कहा है रोस्ट्रम, अभी हम इसकी बॉडी स्ट्रक्चर को देखेंगे तो और भी अच्छे से समझ में आएगा, ये उसको ऊपर की तरफ बाहर रखता है, तो इसका कुछ पार्ट बाहर रखता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। It is commonly found in sandy shores and it lives in dilute sea water. दोस्तों ये जो है डाइल्यूट सी वाटर में रहता है and it's live in dilute sea water between उसकी सलाइनिटी की बात की गई है लगभग पंद्रह पॉइंट फोर से thirty three point one percent, यानी कि उसकी सलाइनिटी की बात की इतने बीच सलाइनिटी में रह सकते हैं। एंड डिफरेंट स्पीसीज, सलाइनिटीज मतलब खारापन, पानी का खारापन, कितनी सलाइनिटी होनी चाहिए, लगभग इतने बीच की सलाइनिटी के बीच ये एम्फियोक्सिस सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद different species so different degree of toleration of salinity change, यानी कि दोस्तों एम्फियोक्सिस की डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज हैं, लगभग इसकी नौ स्पीसीज हैं और नौ की नौ जो डिफरेंट स्पीसीज हैं दोस्तों वो अलग अलग सलाइनिटीज़ में रहना पसंद करती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि कुछ ऐसी हैं जो कि पंद्रह पॉइंट फोर परसेंट पे सर्वाइव कर जाती हैं, तो कुछ ऐसी हैं जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू पॉइंट पर होंगी, कुछ ट्वेंटी फाइव पर होंगी, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा कितनी सलाइनिटी ये झेल सकते हैं आप ये भी कह सकते हैं। तो वो हम कह सकते हैं दोस्तों कि the limit of salinity tolerance in sea water are thirty four percent, यानी कि ये जो है थर्टी फोर परसेंट तक की सलाइनिटी को झेल सकते हैं, उतनी बीच सर्वाइव कर सकते हैं। अब हम दोस्तों बात करते हैं इसकी स्विमिंग से रिलेटेड कुछ बातें। तो क्योंकि दोस्तों ये मछली की तरह दिखता है, अगर आप ध्यान से देखेंगे इसको तो ये फिश की तरह दिखाई देगा। अभी मैं आपको एक वीडियो भी दिखाऊंगा जिसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, don't worry. It leads a dual life, दोस्तों ये डुअल लाइफ लिव करता है and it is sedentary animal, कहीं ये जो है रुक कर रहना पसंद करता है, जैसा कि मैंने आपको कहा रेतीली मिट्टी में अपने आप को धंसा लेगा और इसकी आधी जो एंटीरियर वाला जो पोर्शन है, एंटीरियर रीजन यानी कि आगे वाला जो रीजन है उसको हल्का सा बालूई मिट्टी से ऊपर की तरफ रखेगा। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, it is sedentary animal allowed, it can swim actively in water. भले ही ये सीडेंट्री एनिमल है, सीडेंट्री का मतलब दोस्तों ये ठहरने वाला एनिमल है, लेकिन फिर भी ये एक्टिवली स्विमिंग कर सकता है, करता है। जो अभी मैं स्विमिंग करते हुए एक, एक वीडियो भी दिखाने वाला हूँ। It swim vertically in water, ये जो है वाटर में वर्टिकली वाटर स्विम करता है। And Branchiostoma can swim in water like fish, जैसे फिश जो मछली होती है उस तरह से स्विमिंग करती है, इसी तरह से Branchiostoma भी स्विमिंग करता है। Swimming is done by wave contraction originated from the anterior end of the body, जो कि anterior end of the body से, यानी कि बॉडी की जो एंटीरियर एंड है वहां से ओरिजिनेट होता है। कौन सा contraction? Wave contraction. And passing down the longitudinal muscles, दोस्तों ये जो है कहां पर पास होगा? Down the longitudinal muscles. And during this process, इस प्रोसेस में क्या होता है, ईच मायोटोम्स, जितनी भी मायोटोम्स हैं contract after its anterior one, ठीक है। उसके बाद आप थोड़ा सा पॉइंट यहाँ तक कि आप पॉइंट को लिख सकते हैं, इससे ज़्यादा अगर आपको लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, वरना नीचे वाला जो पार्ट है उसको, ये तो एक, एक स्विमिंग का एक प्रोसीजर बताया गया है, ठीक है, जिसको आप चाहो तो लिख सकते हो। The wave of the contraction passes alternatively along the left and right side of the body. Such wave produce a side by side bending of the body for forward propulsions and the animal swim spirally. कैसे स्पाइरली, जैसे ये ऐसे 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 तैरता रहता है, ठीक है। तो animal swim spirally about its axis, अपने एक्सिस के अलोंग जो है इस तरीके से ये जो है स्पाइरली स्विम करता है। तो दोस्तों ये था हैबिट एंड हैबिटेट और उसकी स्विमिंग से रिलेटेड। अब मैं आपको ये भी बता देता हूँ, अगर आप बीएससी के स्टूडेंट हैं तो आप यहाँ तक लिख लीजिएगा, ठीक है, बाकी आपको ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको टाइम भी मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है।
दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए external morphology of Amphioxus. Amphioxus के external मॉर्फोलॉजी में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इसके शेप, साइज एंड कलर के बारे में। दोस्तों जैसा कि अभी हमने वीडियो में देखा कि एम्फियोक्सिस व्हाइट कलर का दिखाई देता है और मछली की तरह स्विमिंग करता रहता है। और अगर आप इसकी बॉडी को ध्यान से देखें तो इसकी बॉडी को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, ट्रंक एंड टेल, दो ही रीजन होंगे इसकी बॉडी के। जबकि हमने बैलेनोग्लोसस की बॉडी को देखा था तो उसकी बॉडी तीन पार्ट्स में डिवाइड थी, proboscis, collar and trunk. But यहाँ पर आप देखेंगे इसकी बॉडी जो है दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो इसका ट्रंक जो एंटीरियर से लगभग यहाँ तक के आप देखेंगे, इसको कहेंगे हम ट्रंक, और इसका जो पीछे वाला जो रीजन है इसको हम बोलेंगे टेल। ठीक है, तो दो पार्ट्स में बॉडी डिवाइड है, ट्रंक एंड टेल। तो नोट करेंगे दोस्तों इसका इसका साइज कितना होता है लेंथ में। Branchiostoma इज अबाउट तीन से छः सेंटीमीटर इन लेंथ। Branchiostoma जो होता है वो 3.5 टू 6.0 सेंटीमीटर इन लेंथ, लगभग तीन से छः सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। द बॉडी सिलेंड्रिकल, मतलब एक तरीके से सिलेंड्रिकल बॉडी दिखाई देगी एंड समवॉट ट्रांसुलेट होती है। सुपरफिशियली फिश लाइक आपको दिखाई देगी, लगभग मछली के समान, जैसा कि हम वीडियो ऑलरेडी देख चुके हैं, मछली के समान ये स्विमिंग भी करता है। And laterally compressed at and point at the both ends. दोस्तों दोनों एंड्स को ध्यान से देखो तो ये जो है पॉइंटेड रहता है, यानी कि भाले के समान। जैसे भाला देखा होगा आपने फिल्म वगैरह में देखा होगा, जो युद्ध वाली जो फिल्में होती हैं, बाहुबली में देखा होगा आपने, जो भाला लेकर के रहते हैं, तो इस तरह से वो पॉइंटेड रहता है भाले के समान, इसीलिए इसका नाम रखा गया है दोस्तों लेंसुलेट। ठीक है, इसीलिए इसको कहा जाता है लेंसुलेट, क्योंकि ये भाले के समान दोनों एंड में आपको दिखाई देगा दोस्तों, ये जो है भाले के समान दिखाई दे रहा है। So laterally compressed and pointed at the both ends, दोनों एंड्स पर ये पॉइंटेड रहता है, hence the name is lanceolate. The pointed anterior end of the trunk, दोस्तों anterior end of the trunk, anterior मतलब सबसे आगे वाला जो रीजन है, और ट्रंक की बात की गई यानी कि सबसे कोने वाली बात की गई है। तो इस तरह से पढ़ना सीखिए। The pointed anterior end of the trunk project in the front of a snout और रोस्ट्रम। जैसे कि आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर, एंटीरियर एंड के जो आप ध्यान से देखेंगे रोस्ट्रम है, रोस्ट्रम के जस्ट नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा ओरल हुड, और ओरल हुड पे कई सारे टेंटिकल लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं, जिसको हम बोलते हैं दोस्तों बक्कल सीरी। ठीक है, और इसी के जस्ट ऊपर की तरफ व्हील ऑर्गन भी दिखाई देता है, जिसे हम डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर डिस्कस करेंगे उसके बारे में। अभी हम external मॉर्फोलॉजी डिस्कस कर रहे हैं। सो गाइस एक बार फिर से रिपीट करते हैं, the pointed anterior end of the trunk project in the front of a snout और rostrum, below the rostrum, rostrum के नीचे एज ए ओरल हुड, एक ओरल हुड, ओरल हुड दिखाई देगा आपको, and form by a dorsal and lateral projection of the body, and it bears twenty और मोर स्टिफ, यानी कि लगभग बीस के करीब या बीस से ज़्यादा सीरी प्रेजेंट होते हैं, जिसको हम बोलते हैं दोस्तों ओरल सीरी या बक्कल सीरी, और टेंटिकल्स भी बोलते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर ब्लू ब्लू कलर में आपको दिखाई दे रहा होगा।
ठीक है, अब हम देखते हैं दोस्तों इसकी बॉडी डिवीजन। जैसा कि मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि इनकी जो बॉडी होती है distinguish into trunk and tail. The body is distinguish into two region, trunk and tail. The true head is lacking, यानी कि इसमें ट्रू हेड नहीं प्रेजेंट होता। ठीक है, ये बात हम सिफेलोकॉर्डेटा के जनरल फीचर्स में भी पढ़ चुके हैं। अब हम दोस्तों बात करते हैं इनकी बॉडी में फिन्स पाए जाते हैं। ठीक है, फिन्स यानी कि जैसा कि आपने फिशेस वगैरह में देखा होगा जो कि इन्हें स्विमिंग करने में हेल्प करती हैं, तो इनकी बॉडी में भी फिन्स पाए जाते हैं बट पेयर्ड में नहीं पाए जाते। तो नोट करेंगे Branchiostoma यानी कि Amphioxus has three unpaired fins, यानी कि अनपेयर्ड होते हैं। एक तो डोर्सल, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये डोर्सल फिन प्रेजेंट होती है यहाँ पर इस तरीके से। दूसरा है काउडल फिन, जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे ये काउडल फिन कहलाएगी, एंड वेंट्रल फिन, ठीक है, एंड वेंट्रल फिन जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे। तो इसमें तीन तरह की फिन्स होती हैं, डोर्सल, काउडल एंड वेंट्रल, और ये जो है पेयर्ड में नहीं पाई जाती, इसलिए लिखेंगे paired fins are absent. Along the mid dorsal side of the body, दोस्तों बॉडी की जो मिड डोर्सल साइड होती है is a dorsal fin running along the whole length and mid ventral fin running from the caudal fin to anterior pore. तो अभी हम देखने वाले हैं अपर्चर यानी कि छिद्र। इनकी बॉडी में जो है कितने अपर्चर प्रेजेंट होते हैं और कहाँ कहाँ पर ओपन होते हैं, उनकी लोकेशंस क्या है। तो दोस्तों इनकी बॉडी जो वाला जो ट्रंक वाला जो रीजन है, जैसा कि हमने अभी आपको बताया कि इनकी बॉडी को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है। Number first is that, uh, trunk, number second tail. तो ट्रंक वाले रीजन में दोस्तों तीन तरह के पोर्स पाए जाते हैं, mouth, anterior pore, anus. So oral hood present below the rostrum, ये जो ओरल हुड है वो रोस्ट्रम के नीचे प्रेजेंट होता है, ठीक है। और दूसरा पॉइंट, ये ट्रंक जो होता है दोस्तों उसमें तीन तरह के अपर्चर यानी कि छिद्र पाए जाते हैं, माउथ, एट्रियोपोर और anus. Below the pointed extremity is a large median aperture, यानी कि दोस्तों जो पॉइंटेड एक्सट्रीमिटी है लार्ज मीडियन अपर्चर प्रेजेंट होता है कहाँ पर, बिलो द पॉइंटेड, यानी कि जो दोनों एरिया में आपको देखेंगे पॉइंटेड है, भाले के समान है। तो आगे की तरफ सबसे पहले हम बात करते हैं एंटीरियर एंड पर लार्ज अपर्चर पाया जाता है। The mouth surrounded by a frill like membrane, mouth जो होता है वो सराउंडेड रहता है फ्रिल लाइक मेम्ब्रेन से। The oral hood, its edge is a basket with numerous tentacles और सीरीज, जैसा कि यहीं पर फिर दोबारा से हम बात करते हैं, इसमें जो है बेसेट में जो है न्यूमेरिक बहुत सारे, मतलब न्यूमेरस मतलब असंख्य इसमें जो है सीरी पाए जाते हैं, जिसको हम बक्कल सीरी या ओरल सीरी भी बोलते हैं, उसके या उसको हम टेंटिकल्स भी बोलते हैं। इमीडिएटली वहीं पर in front of the anterior end, and जो फ्रंट एंटीरियर एंड का जो फ्रंट रीजन है ऑफ द वेंट्रल फिन, ठीक है, एक बार फिर से रिपीट करते हैं, immediately in front of the anterior end of the ventral fin and partially, उसके बाद आप partially enclosed by the metapleural folds Is a rounded aperture. यहाँ पर जो है एक राउंडेड गोलाकार अपर्चर पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं दोस्तों द एट्रियोपोर। उसके बाद a short distance from the posterior extremity of the body trunk and is the anus. और लास्ट में आप देखेंगे यहाँ पर ये प्रेजेंट होता है इसमें एनस। तो ये तीन अपर्चर होते हैं प्लेस्ड एसिमेट्रिकली। ये जो एनस होता है ये एसिमेट्रिकली अपर प्रेजेंट होता है, यानी कि इसकी आप अगर बॉडी को ध्यान से काटने की कोशिश करें तो ये जो है साइड में आ जाएगा एनस, तो इसलिए इसको कहेंगे present in asymmetrically of the left side of the base of the caudal fin. Caudal fin के लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होता है। तो ये दोस्तों अभी तक हमने डिस्कस किया इसकी शेप, साइज एंड कलर के बारे में, बॉडी डिवीजन, फिन्स के बारे में और अपर्चर के बारे में, ठीक है। तो इसको फटाफट नोट कीजिए। फ्रेंड्स, एम्फियोक्सिस के external स्ट्रक्चर में जो नेक्स्ट स्ट्रक्चर आती है वह है मायोटोम्स एंड गोनेड्स। अगर आप इसकी बॉडी को ध्यान से देखें, the body wall shows metameric segmentation being a made up of, कुछ इस तरह के शेप में, जैसा कि आप देख रहे हैं ये जो एरो शेप आपको दिखाई दे रहा है, इस शेप में आपको ब्लॉक्स ऑफ मसल्स दिखाई दे रही होंगी इस डायग्राम के अंदर। इस डायग्राम में आपको दिखाई दे रही होंगी कुछ इस शेप में ब्लॉक्स ऑफ मसल्स, जिसको हम बोलते हैं दोस्तों मायोटोम्स, कॉल्ड मायोटोम्स और मायोमियर्स, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, the body wall shows metameric segmentation, एक तरीके से मेटामेरिक सेगमेंटेशन शो करता है, and being made up of इस शेप में, इस arrow shaped blocks of muscles जिसको हम बोलते हैं myotomes and myomeres, and these are found just beneath the transparent body wall. और ये कहाँ पर पाए जाते हैं दोस्तों? बिनेथ यानी कि नीचे, किसके? Transparent body wall, transparent parent body wall के नीचे की तरफ ये प्रेजेंट रहते हैं। एंड बिनेथ द मायोटोम्स, मतलब कि बिनेथ का वहाँ पर यूज होता है जहाँ पर थोड़ा नीचे अंदर की बात हो रही हो। So beneath the myotomes on the both side, दोनों साइड प्रेजेंट होते हैं series of gonads between the mouth and atriopore, mouth और एट्रियोपोर के बीच में, ठीक है। तो ये है दोस्तों मायोटोम्स एंड गोनेड्स के बारे में। अब हम देखते हैं इसकी बॉडी वॉल, जो कि सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसकी जो बॉडी वॉल होती है दोस्तों कंसिस्ट ऑफ थ्री लेयर। इसकी बॉडी वॉल के अंदर थ्री स्ट्रक्चर्स आएंगी। सबसे पहले दोस्तों इसका स्किन और इंटेग्यूमेंट, फिर उसके बाद आएगी दोस्तों मस्कुलेचर, ठीक है, जिसके अंदर हम इसके मसल्स के बारे में डिस्कस करेंगे, और लास्ट स्ट्रक्चर आएगी दोस्तों इसमें पेरिटोनियम। तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं इसकी स्किन और इंटेग्यूमेंट के बारे में, ठीक है। ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं दोस्तों, ये इसके स्किन का सेक्शन है, वर्टिकल सेक्शन लिया गया है, और जिसके अंदर आप ध्यान से देखेंगे सबसे पहले तो एक बाहर की तरफ एक आपको ऊपर की तरफ एपिडर्मिस दिखाई देगी। जैसे आप बॉटनी के अंदर स्टडी करते हैं ना ट्रांसफर सेक्शन, इसी तरीके से यहाँ पर भी आपको, जैसे आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा, जैसे कि मैंने टेरिडोफाइटा के किसी स्टेम का अगर सेक्शन करता हूँ तो उसी तरीके से इसको भी स्टडी करना है। इसमें ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा आपको स्टडी नहीं करना, पैटर्न वही होगा कि बाहर की तरफ आपको एक एपिडर्मिस दिखाई देगा ऊपर की तरफ, ठीक है। इन ये जो एपिडर्मिस है इसमें कौन कौन सी सेल्स प्रेजेंट होंगी, फिर नीचे जाते जाते हमें किस किन तरह तरह की सेल्स और मैट्रिक्स में क्या क्या प्रेजेंट होता है, इसी तरीके से आपको इसको डिफाइन करना होता है, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
हेडिंग डाल लीजिए स्किन और integument. Thin outer layer of epidermis, epidermis की एक पतली सी आउटर लेयर होती है, ठीक है, which made up of columnar epithelial cell, जो कि कोल्यूमिनर एपिथेलियल सेल से मिलकर बनी होती है। ये जो आप देख रहे हैं एक कोल्यूमिनर सेल्स है, यानी स्तंभाकार सेल्स होती हैं। And columnar cells attach with the basement membrane, और ये जो नीचे की तरफ आपको मेम्ब्रेन दिखाई दे रही है बीच में, इसको हम बोलते हैं दोस्तों बेसमेंट मेम्ब्रेन। और ये जो है इसके ऊपर ही टिकी रहती है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे कोल्यूमिनर सेल्स किस पर टिकी हुई है, बेसमेंट मेम्ब्रेन पर टिकी हुई है, ठीक है। इसी तरीके से initially cilia are present, starting में जो युवा होते हैं एम्फियोक्सिस उसके अंदर सीलिया प्रेजेंट होता है, बट फाइनली जब ये एडल्ट हो जाते हैं तो सीलिया डिसअपियर हो जाता है। तो स्टार्टिंग में सीलिया प्रेजेंट होते हैं, but after that cilia is disappear in adult, adult में डिसअपियर हो जाएगा। Then made up of cuticle layer, इसके बाद आप देखेंगे दोस्तों ये जो है पूरी तरीके से एक क्यूटिकल लेयर बना देगा, जिसको हम बोलते हैं क्यूटिस और कंपैक्ट लेयर, ठीक है। इसमें दोस्तों ये परफोरेटेड होता है, यानी कि हम कह सकते हैं इसमें पोर प्रेजेंट रहते हैं। एपिडर्मिस में दोस्तों सेंसिटिव सेल्स प्रेजेंट रहती हैं, ठीक है, संवेदनाएं वाली जो सेल्स होती हैं सेंसिटिव सेल्स वो प्रेजेंट होती हैं, बट जो ग्लैंडुलर सेल्स होती हैं, पिगमेंट सेल्स होती हैं, ये सब एब्सेंट होगी, ठीक है। तो दो पॉइंट्स आपने नोट किया एपिडर्मिस से रिलेटेड। इतना ये ये होता है कि आपको एग्जाम पेपर में इसको थोड़ा सा इस पहले डायग्राम बना देंगे और फिर उसके बाद इसको डिफाइन करना है इसकी स्ट्रक्चर के बेस पर। उसके बाद बिलो द एपिडर्मिस, एपिडर्मिस के नीचे की तरफ आपको क्या दिखाई देगा, यहाँ पर दोस्तों क्यूटिनाइज का एक ले, लेयर होगा जिसको हम बोलेंगे क्यूटिस लेयर प्रेजेंट रहता है, and in which present fibre connective tissue, इस क्यूटिस लेयर के अंदर फाइबर कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट रहते हैं। अब इस क्यूटिस के नीचे प्रेजेंट होता है दोस्तों सब क्यूटिस लेयर, ठीक है, इस क्यूटिस के नीचे सब क्यूटिस लेयर प्रेजेंट होता है, विच मेड अप ऑफ, वो जो है मेड विथ किससे बना रहता है, जिलेटीनियस लेयर से बना होता है, ठीक है। इसमें जिलेटीनियस मैट्रिक्स प्रेजेंट होता है और उसके अंदर दोस्तों नर्व फाइबर सेल्स प्रेजेंट होती हैं, ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। अभी आप इसकी स्ट्रक्चर को ध्यान से देखें ऊपर से क्रम वाइज तो आपको दिखाई देगा ये एपिडर्मिस है, ये बेसमेंट मेम्ब्रेन, ये क्यूटिस और ये कंपैक्ट लेयर, और इसके अंदर ब्लड वेसल्स, ये फाइबर्स, ये मायोटोम्स आपको नीचे की तरफ दिखाई देंगे, ठीक है। ये है nerve, nerve with fibre and cell body आपको दिखाई देगा। तो ये है दोस्तों इसकी त्वचा की काट, इसको इसकी त्वचा का एक सेक्शन लिया गया और फिर उसके बाद ये डायग्राम आया, ठीक है। इसको आप फटाफट नोट कीजिए। डिस्कस करते हैं बॉडी वॉल के बचे हुए दो structures, number second musculature and number third peritoneum. दोस्तों मस्कुलेचर में अभी हमने डिस्कस किया इसकी जो मायोटोम्स होती हैं जस्ट उसी को यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है, यानी कि एम्फियोक्सिस की बॉडी के अंदर जो मसल्स होती हैं हमें उसी के बारे में एक्सप्लेन करना है कि वो किस कंडीशन में कैसे रहती हैं और वो किस में किस चीज़ में हेल्प करती हैं। तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि ये स्विमिंग करते हैं, स्विमिंग में भी हेल्प करती हैं मसल्स जो होती हैं। तो नोट करेंगे the muscles present beneath the body wall. दोस्तों बॉडी वॉल जो होती है उसके जस्ट नीचे की तरफ या अंदर की तरफ मसल्स प्रेजेंट रहती हैं। एंड इसकी जो दोस्तों ये जो एक्सिबिट करती है मेटामेरिक सेगमेंटेशन में, ये जो मसल्स होती हैं ये इस शेप में, ये जो आप देख रहे हैं इस वी शेप में, इस तरीके से वी शेप में इस तरीके से मेटामेरिकली सेगमेंटेड रहती हैं, जैसा कि आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं। तो नोट करेंगे the muscles present beneath the body, कहाँ पर प्रेजेंट होती है, बॉडी वाल के जस्ट अंदर की तरफ, और एक्सिबिट मेटामेरिक सेगमेंटेशन एक्सिबिट करती हैं। And muscles layer consist of a large number of sixty to sixty two, sixty से सिक्सटी टू मसल सेगमेंट उसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। इसी को हम मायोमियर्स या मायोटोम्स कहते हैं, ठीक है। ये जो आपको सेगमेंट से जो बीच बीच में जो खंड मिले इसी को हम बोलते हैं। इनकी खंड, इन खंडों की जो संख्या होती है वो 60 से 62 तक होती है। इन्हीं को, इन्हीं खंडों को या इन्हीं सेगमेंट को हम बोलते हैं दोस्तों मायोमियर्स और मायोटोम्स। इनकी अपीयरेंस कैसी है, कैसी होती है, they have appearance just V V shape में, जैसे कि आप ये देख रहे हैं इस वी शेप को आप इस तरीके से लगा लीजिए, ठीक है, ऐसे करके ऐसे करके एक के पीछे एक, एक के पीछे एक करके ये जो है एक मेटामेरिक सेगमेंटेशन शो करते हैं। The myotomes have striated muscles fibre lying longitudinally. Myotomes के अंदर स्ट्रेटेड मसल्स फाइबर्स होती हैं जो कि लॉन्गिट्यूडनली लाई करती हैं। And contraction of this segmental segmental myotomes cause a side by side bending, जिसकी वजह से ये स्विमिंग करता है ऑफ द बॉडी, ठीक है। साइड बाय साइड बाय इसकी जो बॉडी होती है वो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, जिसकी वजह से which the animal is swims, जिसकी वजह से एनिमल जो है वो स्विम करेगा, यानी कि एम्फियोक्सिस स्विम करेगा। तो ये है मसल्स के बारे में या मस्कुलेचर के बारे में। नंबर थर्ड पॉइंट जो कि लास्ट पॉइंट है वो है पेरिटोनियम। दोस्तों inner side of the muscle layer, muscle layer की इनर साइड में क्या क्या प्रेजेंट होता है? सबसे पहली बात तो इन्हीं मसल्स के अंदर ही ये जो आप देख रहे हैं डोर्सल नर्व प्रेजेंट है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, ये इसी इन्हीं मसल्स के अंदर प्रेजेंट होती है, ठीक है। और इन्हीं के अंदर जो पेरिटोनियम होता है वो वो मसल्स लेयर के इनर साइड के अंदर प्रेजेंट होता है। और जो कि पेरिटोनियम दोस्तों जो होती है वो एक थिन लेयर होती है, a thin layer of parietal peritoneum are present. कहाँ पर प्रेजेंट होगी? Inner side of the muscle layer, muscle layer के इनर साइड में अंदर की तरफ। And they are limited in some patches, ये जो है कुछ सम पैचेस में ही ये लिमिटेड रहती है, सीमित रहती है। और ये कहाँ पर प्रेजेंट कब एब्सेंट रहती है? फेरिंग्स तक के, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे ये फेरिंग्स आपको दिखाई दे रहा है, बाकी फेरिंग्स को छोड़कर ये जो है प्रेजेंट रहती है। तो कहाँ पर एब्सेंट रहेगी? फेरिंग्स में, फेरिंग्स में एब्सेंट रहती है। तो ये था दोस्तों इसकी external मॉर्फोलॉजी। internal मॉर्फोलॉजी के अंदर आपको सिर्फ इतना ही एक्सप्लेन करना पड़ेगा। <laughs> आप सोच रहे होंगे सिर्फ कह रहे हैं, हाँ, इतना लगभग चार से पाँच पेज में आपका आ जाएगा, डायग्राम आपका आ जाएगा, ठीक है। इस डायग्राम को अलग बनाना, इस डायग्राम को अलग बनाना, ये दो डायग्राम आपके दो पेज में आ जाएंगे। बाकी कुछ जो बचे हुए पेजेस हैं उनमें आप एक्सप्लेनेशन दे देना, ठीक है। और एक्सप्लेनेशन कोशिश करना पॉइंट वाइज दे सकें, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर मस्कुलेचर को ऐसे दिया हुआ है, तो आप चाहें तो इसको number one, number two, number three, number four ऐसे करके आपका पेज भी अच्छा सा भर जाएगा। और साथ में आप पॉइंट वाइज लिखते हैं तो एग्जामिनर उसको अच्छे से उसको अच्छे से उसका इम्पैक्ट जो है अच्छा पड़ता है एग्जामिनर के ऊपर, क्योंकि पॉइंट वाइज आप लिखते हैं, ठीक है। तो ये था दोस्तों external मॉर्फोलॉजी एम्फियोक्सिस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, और नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे digestive system, one of the most important topic.
क्योंकि कई बार रिपीट रहता है। एम्फियोक्सिस के डाइजेस्टिव सिस्टम को हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टाटा।